रूबीना दिललाइक की हालत हुई खराब COVID-19 की वज़ा से उनकी हालत में नहीं हो रही है कोई भी सुथार चलिए जानते हैं आखिरकार रूबीना फैंस के लिए ये है एक बुरी खबर नमस्कार मैं स्नेकदा स्वाकत करती हूँ आप सभी का मारे चैनल पर आप सबी को बता दो कि जहां रूबीना दिललाइक और डी शूटिंग कर रही थी शक्ति अस्तित्व के एसास की उसी दौरान फाइनली वो COVID-19 पाई गई जिसके बाद आप वो अपने घर पर अपनी मॉम के साथ है मौजूद जहां पर उनके मॉम उनका पूरा ख्यार रही है रिसेंट्ली उन्होंने ये अपडेट दिया था कि उनकी मॉम की वज़ा से ही उनके well conditions भी फिलहाल ठीक हैं लेकर अब ये खबर आ रही है कि well अब रूबीना दिललाइक के हालत में कुछ खास उधार नहीं हो पा रहे हैं बढ़ते हुए कोरोना मामले को देखते हुए अब आप सभी को बता है कि रूबीना सबसे जादा शोशल मीडिया पर आक्टिव रहती थी आए दिन अपने हर एक मॉमेंट शेयर करती थी लेकिन जब से रूबीना दिललाइक कोविस पॉजिटिव पाई गई है तब से वो उनकी इतनी जादा हालत खराब है कि वो शोशल मीड प्रिया साइट्स पर भी प्रॉपर आक्टिव नहीं हो पा रही है और नहीं अपने कोई अपडेट शेयर कर पा रही है इसका मतलब काफी क्लियर है कि रूबीना दिललाइक की हालत काफी जादा गंभीर बनी हुई है उन कोविट की वज़ा से उनके हेल्थ में कोई भी प् पूरा ख्याल रख रही है तो इस तरीके से रूबीना दिललाइक के हेल्थ अपडेट को लेकर ये है बुरी खबर आप क्या कहना चाहेंगे इस खबर को सिनने के बाद वेल गाइस रूबीना दिललाइक की स्पीड रिकवरी के लिए क्या कुछ ब्लेसिंग्स और विशेस म आप क्या प्रेक कर रहे हैं आप क्या विशेस मांग रहे उनके लिए हमारे कॉमें सेक्षन में लिख कर बता सकते हैं तबाम बॉलिवुटर टीवी दुनिया से जड़ी हरे खबरों के लिए देखते रहे हमारा चैनल